अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ Sadia Uzair. Welcome back to Sadia Uzair's kitchen. तो आज मैं आपके साथ केक की एक बहुत ही अमेजिंग रेसिपी शेयर कर रही हूँ। एडिबल प्रिंटेड Chocolate Cake है। देखने में ये केक जितना ब्यूटीफुल और अमेजिंग है, उतना ही ये टेस्टी और डिलीशियस भी है। तो रेसिपी शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर लीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशंस भी ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि आपसे मेरी कोई भी रेसिपी वीडियो मिस ना हो। तो चलिए अब रेसिपी स्टार्ट करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो केक स्पंज बनाने के लिए यहाँ पर हम सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल में डालेंगे चार अंडे की जर्दियाँ। इसी के साथ इसमें शामिल करेंगे one fourth cup oil, one fourth cup जाएगा इसमें दूध, एक चाय का चम्मच vanilla essence. एक विस्क की मदद से इनको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके इसको भी एक साइड पे रख देंगे। और अगले स्टेप में यहाँ पर हम एक दूसरे मिक्सिंग बाउल में लेंगे चार अंडे की सफ़ेदियाँ। इसमें शामिल करेंगे आधा कप चीनी। अब इनको हम एक इलेक्ट्रिक बीटर की मदद से कम से कम चार से पाँच मिनट तक बीट करेंगे। इनको हमें स्टिफ पीक्स तक बीट करना है। आप देखें सफ़ेदियाँ बहुत अच्छे से बीट हो गई हैं। इलेक्ट्रिक बीटर को अब हम एक साइड पर रख देंगे और इसमें ऐड करेंगे अंडे की जर्दियों वाला मिक्सचर। और इस तरह से एक हैंड विस्क की मदद से बहुत ही जेंटली इनको फोल्ड करते हुए मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्सिंग कर लेने के बाद अब हम केक के ड्राई INGREDIENTS की मिक्सिंग करेंगे। इनको हमें बैटर में क्योंकि छान कर मिक्स करना है तो इसलिए डायरेक्ट स्टेनर में ही शामिल कर लेंगे। 100 ग्राम मैदा जो कि तकरीबन थ्री फोर्थ कप है, one fourth cup cocoa powder जो कि 20 ग्राम है, एक चाय का चम्मच baking powder, one fourth teaspoon salt. तो बस अब इस तरह से इनको छान कर अंडों वाले मिक्सचर में शामिल करते जाएंगे और साथ ही साथ बहुत ही जेंटली इनको फोल्ड करते जाएंगे। एक ही साथ सारा ड्राई मिक्सचर इसमें ऐड नहीं करना, तीन चार पोर्शंस में डिवाइड करके इसको ऐड करेंगे और इस तरह से एक हैंड विस्क की मदद से बहुत ही जेंटली इनको फोल्ड करेंगे। तो अंडों में यहाँ पर मैंने ड्राई मिक्सचर को बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है और केक बैटर यहाँ पर हमारा बिल्कुल तैयार है। और नेक्स्ट यहाँ पर मैंने सात इंच के स्क्वायर केक पैन को पहले oil से ग्रीस किया था, उसके बाद इसमें बटर पेपर भी लगा लिया है। अब इसमें हम केक बैटर डालेंगे। इस तरह से दो तीन बार टैप करेंगे ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा एयर बबल्स हैं वो निकल जाएं। अब आप इसको पतीले में भी बेक कर सकते हैं और अवन में भी। अवन में बेक करने के लिए अवन को पहले प्री हीट कर लेंगे, उसके बाद 170 सेल्सियस पर इसको तकरीबन 30 से 35 मिनट तक बेक कर लेंगे। और बेक करने के बाद हमेशा की तरह पहले केक को रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा होने देंगे, फिर इसको मोल्ड में से निकालेंगे।
अब आप तीन या चार जितनी भी लेयर्स में केक की कटिंग करना चाहें कर सकते हैं। तो ये देखें केक हमारा कितना सॉफ्ट और स्पंजी बेक हुआ है। यहाँ पर मैंने इसकी चार लेयर्स में कटिंग कर ली है। FROSTING करने से पहले अब हम इसको फ्रिज में रख देंगे और उतनी देर में हम इसके लिए FROSTING तैयार कर लेंगे। तो FROSTING बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 400 ग्राम मक्खन लिया है, जो कि सॉफ्ट और रूम टेम्परेचर पर है, अनसॉल्टेड मक्खन है। अब इसको हम एक दो मिनट तक बीट करेंगे ताकि ये बिल्कुल एक क्रीम की फॉर्म में आ जाए। बीट करने के बाद अब इसमें हम 400 ग्राम ही आइसिंग शुगर शामिल करेंगे मक्खन के बराबर। इसके अलावा इसमें जाएगा आधा cup cocoa powder, one fourth cup milk, one fourth teaspoon नमक। एक बार इसको पहले इस तरह से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि अगर हम डायरेक्ट बीटर को ऑन कर देंगे तो आइसिंग शुगर और cocoa powder उड़कर बाहर फैलेगा। तो इस तरह से थोड़ा सा मिक्स करने के बाद अब बीटर को ऑन करेंगे और तीन चार मिनट तक इसी तरह से तमाम चीज़ों को मिक्स करते हुए इसको बीट करेंगे। तो ये देखें तीन चार मिनट तक बीट करने के बाद ये थोड़ा सा फ्लफ़ी भी हो गया है और कलर भी इसका लाइट हो गया है। यहाँ पर हमारी FROSTING अब बिल्कुल रेडी है। और नेक्स्ट अब हम CHOCOLATE GANACHE तैयार करेंगे। यहाँ पर मैंने 250 ग्राम whipping cream ली है, जिसको मैंने बॉईल कर लिया है। whipping cream से डबल 500 ग्राम चॉकलेट लेंगे, जिसमें हम ये गर्म क्रीम शामिल कर देंगे। अब इसको पाँच से दस मिनट तक इसी तरह से पड़ा रहने देंगे। पाँच से दस मिनट में चॉकलेट बहुत अच्छे से मेल्ट हो जाएगी और उतनी देर में हम केक पर FROSTING लगा लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कप दूध में थोड़ी सी चीनी को मिक्स कर लिया था केक स्पंज पर लगाने के लिए। इस तरह से दूध लगाने से केक आपका बहुत ही सॉफ्ट रहेगा। दूध लगाने के बाद अब इसके ऊपर FROSTING की एक लेयर लगा देंगे। यहाँ पर मैंने FROSTING को एक पाइपिंग बैग में डाल लिया है। एक पैलेट नाइफ लेकर इस तरह से FROSTING को लेवल कर देंगे। अब इसके ऊपर केक का दूसरा स्लाइस रखेंगे और सेम उसी प्रोसेस को रिपीट करते हुए अब पहले इसके ऊपर दूध लगाएंगे। दूध लगाने के बाद इसके ऊपर FROSTING की एक लेयर लगाएंगे और सेम पहले की तरह उसी मेथड को फॉलो करते हुए केक की तमाम लेयर्स को सेट कर लेंगे। तो केक की सारी लेयर्स यहाँ पर सेट हो चुकी हैं। अब केक के साइडों पर जहाँ पर भी आपको इस तरह से गैप नज़र आए उसको FROSTING से फिल कर दें। इस तरह से FROSTING लगाकर केक को हर तरफ से लेवल कर देंगे। तो केक यहाँ पर हर तरफ से बिल्कुल लेवल हो गया है और जो चॉकलेट हमने क्रीम में शामिल की थी वो भी बहुत अच्छे से मेल्ट हो गई है। अगर यहाँ पर चॉकलेट अच्छे से मेल्ट ना हो तो फिर आप बीस से तीस सेकंड के लिए इसको दोबारा से माइक्रोवेव कर लें।
तो ये देखें चॉकलेट कम्प्लीटली मेल्ट होकर बिल्कुल स्मूथ हो गई है। तो अब हम केक के साइडों पर लगाएंगे प्लास्टिक कवर। ये कवर स्पेशली केक के लिए होता है, जहाँ से बेकिंग की चीज़ें मिलती हैं वहाँ से ये आपको इजीली मिल जाएगा। इसके अलावा हम इसके साइडों पर लगाएंगे स्क्वायर शेप का केक एडजस्टेबल रिंग। लेकिन अगर ये दोनों आपके पास नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमने जो क्रीम और चॉकलेट से ये मिक्सचर तैयार किया है इसको आप फ्रिज में रखकर थोड़ी देर के लिए ठंडा कर लें। और जब ठंडी होने के बाद ये इतनी सख्त हो जाए जिस तरह से FROSTING होती है, तो फिर आप एक पैलेट नाइफ की मदद से इसको केक के ऊपर लगा लें। तो अब इस केक को हम ओवरनाइट के लिए फ्रिज में रखेंगे ताकि चॉकलेट की ये लेयर बहुत अच्छे से सेट हो जाए। इसके अलावा चॉकलेट का थोड़ा सा मिक्सर यहाँ पर हमने बचा लिया है केक के ऊपर पाइपिंग करने के लिए। इसको मैंने प्लास्टिक रैप से अच्छे से कवर कर दिया है। इसे हम ओवरनाइट के लिए बाहर रूम टेम्परेचर पर ही पड़ा रहने देंगे, इसको हमें फ्रिज में नहीं रखना। तो छः से आठ घंटे के बाद केक को फ्रिज में से निकाल कर रिंग और प्लास्टिक शीट को रिमूव कर देंगे। चॉकलेट की ये लेयर बहुत अच्छे से सेट हो गई है। इस तरह से एक नाइफ़ की मदद से प्लास्टिक शीट को केक से बहुत ही एहतियात के साथ रिमूव करेंगे। प्लास्टिक को रिमूव करने के बाद केक के चारों तरफ इस तरह से FROSTING की एक बारीक लेयर लगा देंगे। जहाँ पर भी आपको गैप या खाली जगह लगे उसे FROSTING से फिल कर दें और केक को हर तरफ से स्मूथ कर दें। तो आप देखें केक हर तरफ से बिल्कुल स्मूथ हो गया है। अब इसके लिए हम मेल्टेड चॉकलेट से फ्लावर वाला PRINT तैयार करेंगे, लेकिन इस केक को आपको बाहर बिल्कुल भी नहीं छोड़ना, इसको हम फ्रिज में रखेंगे वरना FROSTING मेल्ट हो जाएगी। और नेक्स्ट चॉकलेट फ्लावर PRINT बनाने के लिए मैंने बटर पेपर पर इस तरह का एक डिज़ाइन बनाया है। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। इस PRINT को बनाने के लिए मैंने इस तरह के कुकी कटर और स्केल का इस्तेमाल किया है। तो अब इसके ऊपर बटर पेपर का एक दूसरा पीस रखेंगे और किनारे पर कोई भी हैवी चीज़ रख देंगे ताकि ये अपनी जगह पर फिक्स रहे। मेल्टेड चॉकलेट को पाइपिंग बैग में डालकर इस तरह से ये सारा डिज़ाइन बना लेंगे। Dark chocolate या मिल्क चॉकलेट आप किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने चॉकलेट को डबल बॉयलर में मेल्ट किया है, आप इसको माइक्रोवेव में भी मेल्ट कर सकते हैं। बस आपको ये ख्याल करना है कि PRINT की लंबाई इतनी हो कि केक के चारों तरफ इजीली पूरी आ जाए। फिलिंग के लिए आप अपनी मर्ज़ी के कोई भी कलर्स ले सकते हैं। सेम उसी तरह से white chocolate को माइक्रोवेव में या डबल बॉयलर में मेल्ट कर लें और जो भी कलर आप फिल करना चाहते हैं वो कलर आप उस मेल्टेड white chocolate में ऐड कर लें। तो सारे कलर्स फिल करने के बाद बहुत ही एहतियात के साथ इसको उठाएंगे और इस तरह से एहतियात के साथ केक के साइडों पर इसको लगा देंगे। अब इस तरह से किसी भी स्मूथ चीज़ की मदद से PRINT को केक के साथ फिक्स कर दें।
तो साइड में जो भी एक्स्ट्रा PRINT है उसको मैंने इस तरह से एक सीज़र की मदद से काट दिया है। अब इसको हम आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि CHOCOLATE PRINT अच्छे से सेट हो जाए, जम जाए। और उतनी देर में हमने जो CHOCOLATE GANACHE बचा ली थी और उसे कवर करके ओवरनाइट के लिए रूम टेम्परेचर पर रख दिया था, इसको हम एक इलेक्ट्रिक बीटर की मदद से बीट कर लेंगे। जैसे जैसे आप इसको बीट करते जाएंगे वैसे ही इसका कलर चेंज होता जाएगा और बीट होने के बाद ये बिल्कुल लाइट और फ्लफ़ी हो जाएगी FROSTING की तरह। तीन चार मिनट तक बीट करने के बाद आप देखें इसका कलर बिल्कुल चेंज हो गया है और बहुत ही लाइट और फ्लफ़ी हो गई है। तो बस अब इसको हम पाइपिंग बैग में डाल लेंगे और केक के ऊपर डिज़ाइन बनाएंगे। पाइपिंग बैग में मैंने इस तरह की पाइपिंग टिप लगाई है। आपके पास जो भी अवेलेबल हो या जिस भी तरह आप डिज़ाइन बनाना चाहें आप बना सकते हैं। और इसके अलावा चॉकलेट जब बहुत अच्छे से सेट हो जाएगी, जम जाएगी, तो बटर पेपर भी बहुत ही आसानी के साथ रिमूव हो जाएगा। तो लीजिए, बहुत ही अमेजिंग, बहुत ही ज़बरदस्त सा हमारा Chocolate cake तैयार है, जो कि यकीनन आपको बहुत पसंद आया होगा। तो इसी पॉइंट पर वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। केक की कटिंग करने के लिए यहाँ पर मैंने नाइफ़ को थोड़ा सा गर्म कर लिया है ताकि CHOCOLATE PRINT ख़राब ना हो, बहुत नीट और क्लीन कटिंग हो। तो अगर आप केक लवर हैं और स्पेशली Chocolate cake आपको बहुत पसंद है तो इस रेसिपी को मेरी रिकमेंडेशन पर आपने एक बार ज़रूर ट्राई करना है। यकीनन आपको ये केक बहुत पसंद आएगा। तो इसी के साथ साथ अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।